लग्जरी और नेसेसिटी इस बात पर डिपेंड करती है कि जब रेड लाइट पर खड़े होते थे ना तो लोग मुड़कर देखते थे उसको। अरे भाई अगर बाइक से हम कार पर आ जाए ना तो लाइफ सेट हो जाएगी। अपने घर की लग्जरी कार मैंने खरीद ली। बहुत सारे लोगों ने कहा कि सर आप कैब को सजेस्ट कर रहे हैं, खुद तो इतनी सारी गाड़ियां खरीद चुके हैं। This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom pan India. Hi friends, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप लोग इस सीरीज को पसंद कर रहे हैं, आपके कमेंट्स लगातार मेरे पास आ रहे हैं। मुझसे लोगों ने पूछा सर आपने इंपोर्ट एक्सपोर्ट कैसे शुरू किया और पहला एक्सपोर्ट कब किया और कितने का किया। लोगों ने मुझसे पूछा सर पहला मैन्युफैक्चरिंग सेटअप कैसे बनाया और कैसे आपने एक इंडस्ट्री खड़ी की और कैसे अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाया, इसके बारे में बताओ। और आज मैंने देखा कि बहुत सारे लोगों ने सवाल किया है कि सर आपने first car पहली कौन सी ली और कब ली। आज जो बात मैं आपको बताने वाला हूँ ना, वो आपकी लाइफ में सोचने के नज़रिए को बदल के रख देगी। दोस्तों इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता कि मैंने कौन सी कार कब और किस कंडीशन में खरीदी या आज मेरे पास कौन सी कार है। फ़र्क इस बात से पड़ता है कि आपकी सोच का नज़रिया क्या है। आज मैं बात करने वाला हूँ लग्जरी और नेसेसिटी के बारे में। आप देख रहे होंगे यहाँ दो इमेजेस मैंने दिए हैं। जब मैं लग्जरी की बात करता हूँ तो मैंने सैमसंग का बेसिक फ़ोन दिखाया है और नेसेसिटी की बात करता हूँ तो मैंने एप्पल का थर्टीन फ़ोन दिखाया है, है ना। तो आपके मन में बड़ी कंफ्यूजन होगी, कहीं ऐसा तो नहीं कि सर इमेज फ्लिप हो गई है। तो मैं आपको एक बात कहना चाहता हूँ दोस्तों, इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता हम किस प्रोडक्ट के बारे में बात करते हैं, इस बात से फ़र्क पड़ता है कि कौन सा प्रोडक्ट किसके लिए क्या अहमियत रखता है। आज भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके लिए सैमसंग का बेसिक फ़ोन एक बहुत बड़ी लग्जरी है, और आज भी ऐसे लोग हैं जो एप्पल का एडवांस मॉडल, जो बिल्कुल लेटेस्ट गैजेट एप्पल ने लॉन्च किया है, वो भी उनके लिए नेसेसरी है, उनकी बेसिक ज़रूरत है। ये डिपेंड करता है कि आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग क्या है, आपका इनकम स्टैंडर्ड क्या है, और बहुत सारे ऐसे विषय हैं जिस पर वो निर्भर करता है। जैसे अगर मैं लग्जरी की बात करूं, नेसेसिटी की बेसिक चीज़ों से लेकर बात करूं, तो जो एटलस की ट्रेडिशनल एक बेसिक मॉडल साइकिल है ना, वो बहुत सारे लोगों के लिए नेसेसिटी है। लेकिन जो बच्चे आजकल फैंसी बाइक्स चलाते हैं वो बहुत सारे लोगों के लिए लग्जरी है। ये तो इस बात पर निर्भर करता है कि आपका इनकम स्लैब क्या है और आपका थॉट प्रोसेस क्या है। लग्जरी और नेसेसिटी इस बात पर डिपेंड करती है कि इनकम और स्टैंडर्ड आपका क्या है। जब मैं बात करता हूँ ना 1990 की, तो 1990 में मेरे फादर साहब के पास चेतक का स्कूटर था, जो उस समय जब हमने ख़रीदा था ना, तब हमारी फैमिली के लिए एक लग्जरी था कि हमारे घर में भाई चेतक का स्कूटर आया है, और आस पड़ोस में भी लोग देखने आते थे और मेरे पिताजी बड़े शान से उस स्कूटर को चलाया करते थे। लेकिन धीरे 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 करके हमारी फैमिली बड़ी होती गई। मैं हुआ था, फिर मेरी सिस्टर, फिर दूसरी सिस्टर, धीरे धीरे करके परिवार में सदस्य बढ़ गए।
और वो जो लग्जरी था वो एक समय पे हमारी नेसेसिटी बन गया। यहाँ बैठा करती थी मेरी मदर, मेरे फादर, यहाँ पर गोद में मेरी बहन, और यहाँ पर खड़ा हुआ करता था मैं, और एक और मेरी छोटी सिस्टर यहाँ आगे छोटी बेबी सीट पर। तो फिर ये हमारी एक तरह से ज़रूरत बन गई कि इसके बिना तो आना जाना ही मुश्किल हो गया। उस समय पर मेरी लाइफ में मेरे लिए लग्जरी क्या थी कि यार मैं तो मानूंगा मज़ा आ जाएगा, मेरी लाइफ का सपना पूरा हो जाएगा अगर मुझे एक नई बाइक मिल जाए। और ध्यान रखिए, मैं अगर बात कर रहा हूँ नाइनटीन नाइन्टी फाइव की, उन्नीस सौ पचानवे की, उन्नीस सौ पचानवे के टाइम पर ना बहुत ज़्यादा फेमस थी आर एक्स हंड्रेड। कौन सी? आर एक्स हंड्रेड यामा की बाइक थी। और बहुत सारे लोगों का वो सपना होता था क्योंकि बहुत सारे फिल्म स्टार वो बाइक चलाते थे। लेकिन मुझे जो बाइक खरीदनी पड़ी मजबूरन, क्योंकि आर एक्स हंड्रेड लगभग महंगी थी और वो लगभग थोड़ी सी दस बारह हज़ार रुपये कम थी, कावासाकी बजाज कैलिबर नाइनटीन नाइन्टी नाइन, उन्नीस सौ निन्यानवे में जब पहली बार मैंने बाइक खरीदी कावासाकी बजाज कैलिबर, तो उस समय पर वो बहुत सारे लोगों के लिए एक ड्रीम प्रोजेक्ट था। लेकिन मेरे लिए मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट था आर एक्स हंड्रेड। मैं सोचता रहा यामा की आर एक्स हंड्रेड लूंगा, लेकिन मुझे काम चलाना पड़ा उन्नीस सौ निन्यानवे में कावासाकी बजाज कैलिबर, जो अपने आप में एक बहुत ब्यूटीफुल बाइक थी, क्योंकि पहली ऐसी बाइक आई थी जिसमें प्लास्टिक फाइबर बॉडी दी हुई थी और रॉकेट जैसी लगती थी। जब रेड लाइट पर खड़े होते थे ना तो लोग मुड़ कर देखते थे उसको। लेकिन फिर भी मेरे मन में ये था कि नहीं लूंगा तो आर एक्स हंड्रेड लूंगा, है ना। और कब आपकी नेसेसिटी आपकी लग्जरी में कन्वर्ट हो जाएगी या कब आपकी लग्जरी आपकी नेसेसिटी में कन्वर्ट हो जाएगी, ये इस बात पर डिपेंड करता है आपकी इनकम कितनी होने वाली है। कावासाकी बजाज कैलिबर में चलाता था और आर एक्स हंड्रेड में लेना चाहता था, लेकिन धीरे धीरे मुझे समझ में आया दोनों ही लगभग सिमिलर है, कोई खास फर्क नहीं है। अब ये मेरी बेसिक ज़रूरत बन गई थी, क्योंकि होम ट्यूशन पढ़ाने के लिए, आने जाने के लिए मेरे लिए एक बेसिक साधन था, जल्दी पहुंचने का एक जरिया था। तब मैं समझ गया अब ये लग्जरी नहीं नेसेसिटी है। लग्जरी मेरे लिए क्या है? मारुति एट हंड्रेड कार। अरे भाई अगर बाइक से हम कार पर आ जाए ना तो लाइफ सेट हो जाएगी। और नाइनटीन नाइन्टी नाइन में मैंने डिसाइड किया कि मुझे कार लेनी है। और देखो जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ती है ना तो आप सोचते हैं मुझे अपने सपने पूरे करने हैं। मैं भी उस समय एक युवा था, तो मुझे लगता था कि उन्नीस सौ निन्यानवे आ गया है और मेरी इनकम जो बारह पंद्रह हज़ार रुपये मैं कमाता रहा वो तीस पैंतीस हज़ार रुपये उन्नीस सौ निन्यानवे में हो गई थी, क्योंकि होम ट्यूशन बढ़ने लगी, खुद का कोचिंग इंस्टीट्यूट सेट हो गया, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होने लगा, मेरी सिस्टर भी पास हो गई, वो भी पढ़ाने लगी, घर की इनकम बढ़ने लग गई, फादर भी बिजनेस करते थे। तो उस समय पर मैंने क्या किया, मैंने टोटल सब कुछ अपना करके कैलकुलेशन देखा, एक लाख बाईस हज़ार रुपये की मुझे एक कार मिल रही है सेकेंड हैंड मारुति, और मेरे पास थे सिर्फ अस्सी हज़ार रुपये, बाकी बचे हुए बयालीस हज़ार रुपये मैंने इधर उधर से फ्रेंड से लेकर किसी से दो हज़ार, किसी से पाँच हज़ार, किसी से दस हज़ार, जैसे तैसे करके एक लाख बाईस हज़ार रुपये इकट्ठे किए और मारुति एट हंड्रेड अपने घर की लग्जरी कार मैंने खरीद ली सेकेंड हैंड।
है ना। और धीरे धीरे जब हमने पहली बार हम घूमने गए, एक बड़ा क्रेज़ होता था लाइफ में कि यार हमने गाड़ी ली है, रिश्तेदारों के यहाँ जाना, फ्रेंड सर्कल्स में दिखाना, और जब छुट्टी वाले दिन पूरी फैमिली घूमने जा रही है, कभी आ, कहीं पिकनिक ट्रिप पर जा रही है, कभी कोई टेम्पल घूमने जा रहे हैं हम लोग, और सपना एक कहते हैं ना साकार हो जाता है। लेकिन कब वो आपकी लग्जरी नेसेसिटी में बदल जाएगी वो इस बात पर निर्भर होगा कि आपकी इनकम कैसे बढ़ गई। धीरे धीरे हम और मेहनत करते चले गए, और मेहनत की, और मेहनत की, मेहनत करते करते मारुति 800 पूरे एक साल बाद, मतलब ये मैंने ली थी तेरह मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे को, और मैंने डिसाइड कर लिया था कि यार ये तो गाड़ी मैंने ली है, लेकिन इससे और एडवांस चीज़ मैं लूँगा जिसमें पावर स्टीयरिंग हो, पावर विंडो हो, और एक तरह का मतलब कहते हैं ना कि आप और अपने आप को अपग्रेड करना चाहते हैं। तेरह मार्च 2000 को सेम डे मैंने गाड़ी खरीदी मारुति 800। लेकिन क्योंकि ये लग्जरी तो थी, पर इसको भी मैंने सेकेंड हैंड खरीदा, और मेरे मन में फिर एक सपना हो गया कि नहीं खरीदूंगा तो यार आपकी नई कार खरीदूंगा। कुछ समय मैंने गाड़ी चलाई, उसके बाद मैंने एक सेंट्रो खरीदी। सेंट्रो के बाद में ना हमारे बिजनेस एकदम तेज़ी से बढ़ने लगे। अभी मैंने एक वीडियो बनाया था कि अपनी कार खरीदें या कैब का इस्तेमाल करें, तो बहुत सारे लोगों ने कहा कि सर आप कैब को सजेस्ट कर रहे हैं, खुद तो इतनी सारी गाड़ियाँ खरीद चुके हैं। दोस्तों इस बात पर भी निर्भर करता है आपकी इनकम कितनी है और टोटल इनकम का कितना परसेंट आप गाड़ियों में इन्वेस्ट कर रहे हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टार्टिंग में हमने अपनी इनकम का तो ठीक साथ में लोन लेकर भी इन्वेस्ट कर दिया, लेकिन एक समय ऐसा है जब हमारे पास इतना पैसा हुआ जब गाड़ी की बहुत बड़ी वैल्यू कोई खास वैल्यू नहीं है। फिर सन 2002 में मैंने खरीदी टाटा की एक नई सफारी लग्जरी कार, क्योंकि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ने लगा, नंबर ऑफ इंस्टीट्यूट बढ़ने लगे, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बढ़ने लगे, इनकम बढ़ने लगी, फाइनेंशियल पावर बढ़ने लगी। उसके बाद मैंने खरीदी एक होंडा सिटी, एक एक्स्ट्रा कार की, ठीक है एक दमदार एक्सयूवी कार तो मेरे पास है ही, क्यों ना एक सेडान कार भी रखी जाए साथ में, और ये दोनों कारें मैंने बेच दी। उसके बाद में लगातार हम बिजनेस में आगे बढ़ते चले गए और हम समझ गए कि यार ये जो गाड़ियां हैं ना, जो एक समय पर आपकी लग्जरी है वो आने वाले समय पर आपकी नेसेसिटी बन जाने वाली है, ज़रूरत तो केवल अपनी इनकम को बढ़ाने की। फिर गाड़ियों का भरमार हमारे पास शुरू हो गया। हमने गाड़ी खरीदी स्विफ्ट, हमने गाड़ी खरीदी हुंडई वरना, और उसके बाद में अपने स्टाफ को देने लग गया, क्योंकि बहुत सारा स्टाफ हमारे पास इस तरह का आया जो मैनेजमेंट लेवल का है, टीम में फ्रेंचाइजी डिवीज़न देखता है या एक्सपोर्ट डिवीज़न देखता है, वो खुद अपनी गाड़ियों में आते थे, तो वहाँ पर हमने उनको फैसिलिटीज़ देना शुरू किया। दो कार, तीन कार, पाँच कार, दस कार, लगातार हमारे पास नंबर ऑफ गाड़ियाँ बढ़ती चली गई। क्यों? क्योंकि इतने नंबर ऑफ एम्प्लॉय बढ़ते चले गए, सक्षम लोग हमारी टीम में बढ़ते चले गए। उसके बाद मैं अपनी फैमिली के साथ ना हुंडई वरना, जो मेरी नई कार थी, जो 2000 शायद 12 या 13 में मैंने खरीदी थी, मैं अपनी फैमिली के साथ उसमें घूमने जा रहा था। तो मेरे बेटे ने रास्ते में एक गाड़ी देखी। हम इंडिया गेट घूमने गए थे, तो इंडिया गेट पे वहाँ पर एक बच्चा एक गाड़ी लेकर जा रहा था और वो गाड़ी थी ये वाली रेवा इलेक्ट्रिक कार।
तो इस गाड़ी को देखने के बाद ना मेरा बेटा बोला डैडी मुझे ये गाड़ी लेनी है। जैसे ही मेरे बेटे ने कहा मुझे ये गाड़ी लेनी है, मैंने इस गाड़ी वाले के पीछे गाड़ी लगाई तो ये डर गया एकदम से, अरे सर आपने मेरे पीछे गाड़ी लगा दी। उसको आगे ओवरटेक करके मैंने रोका, मैंने पूछा, मैंने कहा भाई साहब आपने गाड़ी कहाँ से खरीदी है? उसने कहा गा, गाड़ी जो है वो रेवा है, आज महिंद्रा कंपनी ने इसको खरीद दिया, लेकिन अब ये वाला मॉडल बंद हो गया। मैंने कहा कोई बात नहीं, हम सर्च करते हैं, कहीं ना कहीं तो नई मिल जाएगी। और उसके बाद मैंने उस पर्सन का मोबाइल नंबर ले लिया, एड्रेस ले लिया कि सर अगर कोई मेरे को इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी तो आपसे बात कर लेंगे। और हमने इस गाड़ी को ढूंढना शुरू किया। हमने कहा किसी ना किसी शोरूम पर तो कोई ना कोई नई गाड़ी खड़ी होगी जो मैं अपने बेटे को गिफ्ट दे सकता हूँ। अभी तो हम लग्जरी और नेसेसिटी की बात कर रहे थे, अब हम बात कर रहे हैं इस लेवल पर कि जहाँ आप गाड़ी किसी को गिफ्ट दे सकते हैं या अपने बच्चे को गिफ्ट दे सकते हैं। मैंने सब जगह पता किया, सब जगह से पता लगा ये वाला मॉडल डिसकंटिन्यू हो गया, लेकिन बेटा मेरा अड़ा हुआ था कि डैडी यही गाड़ी लेनी है। तो मैंने उस पर्सन को कॉन्टैक्ट किया, मैंने कहा भाई साहब ये गाड़ी आपके जो पास है, क्या आप ये गाड़ी बेचेंगे? उसने कहा नहीं मुझे बेचनी नहीं है। मैंने पूछा आपने कितनी की ली थी? उसने बताया मैंने खुद सेकेंड हैंड ली है और ये गाड़ी मैंने 3 लाख रुपए की ली है, जबकि नई गाड़ी की वैल्यू 6.5 लाख थी, पर ये बंद हो गई थी। तो उसने कहा 3 लाख में मैंने गाड़ी ली है। मैंने कहा तो सर आपने कितने दिन चला ली? उसने कहा 2 साल। मैंने कहा मैं आपको 3 लाख रुपए देता हूँ, आपको गाड़ी देनी है? उसने कहा नहीं। मैंने कहा 3.5 में देनी है? उसने कहा नहीं। मैंने कहा 4 लाख रुपए में देनी है? उसने कहा नहीं। मैंने कहा 4.5 लाख रुपए में अगर देनी है तो मुझे आधे घंटे में कॉल करके बता देना, वरना उसके बाद मैं इस गाड़ी को नहीं लूँगा। 10 मिनट बाद उस बंदे का कॉल आया कि हाँ जी मैं गाड़ी देना चाहता हूँ। मैंने तुरंत अपने ड्राइवर को भेजा, एक मैनेजर को भेजा, जाओ ये पेमेंट उसको दो और एक गाड़ी वहाँ से रिसीव करके लेके आओ। और मेरा बेटा भी साथ में गया, वो वहीं से इस गाड़ी को लेकर आया और उसको तो ऐसा लगा कि उसका ड्रीम प्रोजेक्ट पूरा हो गया। 6 महीने गाड़ी उसने चलाई, उसके बाद वो खड़ी रही, बैटरी डेड हो गई, कंपनी में दोबारा भेजी, सर्विस कराई, 2 बार बैटरी चेंज करा ली, लेकिन बार बार बच्चे कुछ दिन चलाते थे और गाड़ी खड़े खड़े डेड हो जाती थी। तो मैं ये कहने जा रहा हूँ कि उसके बाद फिर मुझे जो लग्जरी लगती थी, मैंने सोचा कि यार गाड़ी लेंगे तो BMW, Audi, Mercedes, Jaguar, इस तरह की कोई गाड़ी लेंगे। तो I bought a car Audi A6। दोस्तों मैंने ये पूरा जो आपको अपना लाइफ का जर्नी बताया ना, उसका उद्देश्य ये नहीं है कि मैंने क्या क्या किया, उसका उद्देश्य ये है कि आप ये बात को समझें कि आपकी नेसेसिटी और लग्जरी इस बात पर डिपेंड करती है कि आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग क्या है और आपका इनकम स्टैंडर्ड क्या है। और अगर आप सही तरीके से काम करें, अपने बिजनेस को ग्रो करें, अपने प्रोफेशन को ग्रो करें, अपनी फाइनेंशियल पावर को ग्रो करें, तो कोई भी ऐसी लग्जरी नहीं है जो आने वाले समय में आप अफोर्ड ना कर सकें। और ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप लाइफ में क्या अचीव करना चाहते हैं। इसीलिए यदि आप अपने विजन को पूरा करना चाहते हैं तो सबसे पहले ये डिसाइड करें कि कैसे आप अपने भविष्य में अपने व्यापार को डेवलप कर सकते हैं, अपने प्रोफेशन को डेवलप कर सकते हैं, अपनी योग्यता में इजाफा कर सकते हैं, और इतना इजाफा कर सकते हैं कि आप इतना पैसा कमाएं कि दुनिया की हर चीज़ आपको सस्ती लगने लग जाए। हाँ, अभी मैं बहुत आगे बढ़ चुका हूं, पर मैं इतना आगे भी नहीं बढ़ा हूं कि दुनिया की हर चीज़ मुझे सस्ती लगने लग जाए। मैं उस दिन इस बात को मानूंगा जिस दिन आईपीओ में मेरी कंपनी का share Metas Overseas Limited listed होगी और हज़ारों लाखों करोड़ों लोग मेरी कंपनी के शेयर खरीदेंगे। आज हो सकता है आपको इस बात पर हंसी आए या आप इस बात को हल्के में लें, पर मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का जो मैंने निर्माण किया है वो इसी उद्देश्य के साथ किया है कि मैं एक ऐसी कंपनी खड़ी कर सकूं जहां पर हज़ारों लाखों लोगों को पैसा कमाने का मौका दूं, मेरी कंपनी के वो शेयर खरीदें, मेरी कंपनी के इन्वेस्टिंग पार्टनर बने। इसीलिए हम बहुत तेज़ी से अपने बिजनेस में franchisee, dealer, distributor, C and F, super stockist, इसके अलावा F L B, associate partner तेज़ी से डेवलप करते जा रहे हैं। और आप मुझे कमेंट करके बताओ कि आपको क्या लगता है अगले पाँच साल में मैं कौन सी गाड़ी खरीदने वाला हूं। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ कि अगले पाँच साल में मैं कौन सी गाड़ी खरीदने वाला हूं। और मेरे पास तो कई ऐसी गाड़ियां हैं जो मेरा स्टाफ यूज़ करते हैं। यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है ना, तो वो कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपके पास इंफॉर्मेशन हो। कहते हैं फर्स्ट मूवर और फास्ट मूवर का यही डिफरेंस है कि जो फास्ट चलेगा वही फास्ट आगे भी बढ़ेगा। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।